2006 में देखने को मिला था। ऑलमोस्ट 18 इयर्स के बाद इतना मैसिव वॉल्यूम चेंज हमें देखने को मिल रहा है। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे penny stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें लास्ट वीक एक काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला है और अगर स्टॉक ब्रेकआउट के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। स्टॉक का नाम है रामा न्यूज और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हम लोग यहाँ पर जो टाइम फ्रेम यूज कर रहे हैं वो है वीकली का। तो सबसे पहले हम लोग रीजन को फाइंड आउट करते हैं एंड उसके बाद हम लोग लेवल्स को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर एक सिंपल सा ट्रेंड लाइन, अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो ट्रेंड लाइन था एक काइंड ऑफ रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था। जब भी प्राइस इस लेवल को टच करती थी हमें डाउन साइड में एक बड़ा मूव देखने को मिलता था, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मल्टीपल टाइम्स हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा था। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि लास्ट वीक में हमें इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट। अब बात करते हैं वॉल्यूम की। आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई वीक के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस ब्रेकआउट को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। ये जो कंसेप्ट है आपको ट्रेडिंग और इन्वेस्टिंग दोनों जगह मदद करेगा। अब बात करते हैं वॉल्यूम की। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम था, ऐसा वॉल्यूम हमें लास्ट टाइम 2006 में देखने को मिला था। ऑलमोस्ट 18 इयर्स के बाद इतना मैसिव वॉल्यूम चेंज हमें देखने को मिल रहा है। That means something happened last week. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 24.5 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस बार बार एक रिवर्सल दिखाता है। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं कई वीक से प्राइस इस लेवल को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है बट इसे ब्रेक नहीं कर पा रहा है। That means कि यहाँ पर बायर्स अवेलेबल हैं और in other terms you can also say that demand is greater than supply, that's the reason price is not falling. और ये आ रहा है 18 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 27.9 का, सेकेंड टारगेट है 33 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 39.25 का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिला होगा। Thanks for watching.